हेलो नमस्ते, मैं प्रवीण सिंह और आप सभी का आज फिर अपने एक नए वीडियो में स्वागत करता हूँ। पचपन R N livestock diploma college के स्टाफ द्वारा ये ऑनलाइन वीडियो क्लासेज चलाई जा रही है, जिसमें मैं सब मैं सबसे पहले इन सभी को धन्यवाद देना चाहूँगा। हमारे principal sir A A Kazi sir, Anil sir और प्रवीण सर। तो चलिए शुरू करते हैं। आज मैं आप सबको ब्रीडिंग सिस्टम के बारे में बताऊंगा कि हमें पशुओं में प्रजनन किस प्रकार करवाना चाहिए ताकि हमें अच्छी उत्पादन वाली, अच्छे गुणों वाली नस्ल प्राप्त हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे ब्रीडिंग क्या होती है, प्रजनन क्या होता है। नर व मादा जनको का संतानोत्पत्ति के लिए किए गए पारस्परिक सहवास को प्रजनन कहते हैं। जब नर व मादा जनक अपने वंश को आगे बढ़ाने के लिए, संतान की प्राप्ति के लिए क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ पारस्परिक सहवास करते हैं, जिससे एक संतति उत्पन्न होती है। इसी क्रिया को हम प्रजनन कहते हैं। अब हमें इस प्रजनन को पशुओं से संबंधित अध्ययन करना है तो हमें पता होना चाहिए कि हमें प्रजनन द्वारा पशुओं की नस्ल सुधार करना, उसमें अच्छे से अच्छी किस्म के गुणों का विकास करना, उसमें जो दमनशील गुण है उनको जागृत करना और जो कि अशुद्ध नस्ल के पशु है उसको शुद्ध नस्ल में, उसकी संतान को शुद्ध नस्ल में परिवर्तित करना, हमें प्रजनन के माध्यम से ये हमारे जो संबंधित पशुओं से संबंधित कार्य के लिए प्रजनन आवश्यक है। तो पशु प्रजनन के मुख्य तीन साधन हैं। बात करें तो पशुओं को प्रजनन हमें करवाना है तो उसके लिए हमें इन तीन साधनों की आवश्यकता होनी ज़रूरी है। तो सबसे पहला है Environment यानी वातावरण। सबसे पहले हमारा वातावरण पशुओं के प्रजनन के लिए अनुकूल होना चाहिए। वातावरण पर भी निर्भर करती है कि भाई यहाँ पशु इस वातावरण में क्या प्रजनन कर पाएगा, क्या पशु इस प्रजनन कर लेगा, लेकिन क्या संतानोत्पत्ति के लिए सक्षम है इस वातावरण में। तो उसके बारे में हम Environment से संबंधित यानी हमारा वातावरण आसपास का, पशु के आसपास का वातावरण किस प्रकार का है, वो भी एक बहुत महत्वपूर्ण निर्भरता रखता है पशुओं के प्रजनन के लिए। फिर नेक्स्ट है method of breeding.
कौन सी विधियाँ हैं जिन विधियों का हम उपयोग करके अलग अलग पशुओं में अच्छी से अच्छी किस्म की नस्ल, अच्छी से अच्छी गुणों वाली नस्ल, अच्छी से अच्छी उत्पादन देने वाली नस्ल आदि का हम, आदि नस्लों को हम प्राप्त कर सके। तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट है Selection यानी चयन, वर्ण। Selection चयन, इसका मतलब होता है हमें प्रजनन के लिए किन किन पशुओं का चयन करना चाहिए। ऐसे तो है नहीं कि हमने दो अशुद्ध नस्लों को ले लिया, फिर हम अपेक्षा करेंगे कि इनसे हमें एक अच्छी नस्ल की संतति प्राप्त हो, तो वो होना थोड़ा मुश्किल है। इसलिए हमें जो अपने Method of Breeding के अनुसार हमें प्रजनन की कौन सी विधि यूज की है उसके अनुसार हमें किसी पशु का चयन करना होगा। हमें पशु का चयन करना होगा कि ये पशु, इन पशुओं के मध्य, इन नर व मादाओं के मध्य हम चयन कराएँगे तो हमारी जो संतति उत्पन्न होगी वो क्या होगी, अच्छे गुणों वाली, अच्छे उत्पादन वाली संतति उत्पन्न होगी। यही कारण है, देखो इंपॉर्टेंट लाइन है, यही कारण पशु का हष्ट-पुष्ट होना, उनकी वृद्धि, परिपक्वता, प्रजनन व उत्पादन असर पर असर डालते हैं। जो मैंने ये तीन मुख्य साधन बताए हैं, Environment वातावरण, प्रजनन की विद्या method of breeding and selection चयन या वर्ण, ये तीनों कारक के पशु की जो संतान होगी वो हष्ट-पुष्ट होगी, उसकी वृद्धि किस प्रकार की होगी, उसकी परिपक्वता यानी वो कितने महीनों बाद या कितने साल बाद मैच्योर हो जाएगा, यानी अगली बार वो जो संतति पैदा हुई वो सक्षम हो जाएगी नई संतति पैदा करने के लिए। हमें जब फायदा होगा कि जो परिपक्वता की उम्र कम से कम हो, परिपक्वता की उम्र कम होगी तो हमें इससे फायदा होगा। फिर है प्रजनन व उत्पादन के प्रजनन करने की क्षमता इसकी कितनी है, जो संतान उत्पन्न होगी उसमें प्रजनन की क्षमता कितनी है वो भी इस पर निर्भर करती है। उत्पादन पर असर डालते हैं और जो ये कारक है ये भी उत्पादन पर असर डालते हैं कि जो संतति होगी उसका उत्पादन कितना होगा, क्या होगा। नेक्स्ट हम जानेंगे हमारे क्या उद्देश्य होते हैं। हमें प्रजनन करवाना है तो हमारे कुछ टारगेट होते हैं, हमारे कुछ उद्देश्य होते हैं। हम व्यर्थ में कोई काम नहीं करते, हमें कुछ ना कुछ उनसे लाभ प्राप्त करना है। तो लाभ प्राप्त करना है इसलिए हम प्रजनन करवाते हैं। तो हमें क्यों प्रजनन करवाना चाहिए, हमारे क्या उद्देश्य है प्रजनन करवाने के लिए। सबसे पहला उद्देश्य है अच्छे से अच्छे गुणों वाली और अधिक से अधिक संतान पैदा हो। जैसे हमें जो संतान प्राप्त हो वो एकदम बढ़िया गुणों वाली होनी चाहिए और दूसरी संतान भी अधिक होनी चाहिए पैदा। उत्पादन में वृद्धि, हमें जो उत्पादन मिल रहा है पशु से वो जो हमारी संतति उत्पन्न हो प्रजनन से, तो उसमें अंडा, मांस, दूध उत्पादन भी प्रजनन के माध्यम से बढ़े, ये भी हमारा एक उद्देश्य होता है।
उच्च कोटि के वांछनीय लक्षणों वाली संतति पैदा करना। और हमारा एक मुख्य उद्देश्य होता है कि हम उच्च कोटि से एक वांछनीय, जो हम आशा करते हैं कि हमारे जो हमारी नस्ल, हमारा पशु है, उसमें ये ये गुण होने चाहिए, जो हमारे मन वांछनीय गुण वाली नस्ल की नस्ल पैदा करना। पशु के नेक्स्ट है, पशु के शरीर की शीघ्र वृद्धि, ताकि पशु शारीरिक रूप से जल्दी प्रजनन होगी हो जाए। तो एक उद्देश्य ये भी रहता है कि भाई हमारी जो संतति उत्पन्न हुई है वो शीघ्र से शीघ्र क्या करे, वो जो संतति उत्पन्न हुई वो खुद अगर संतति उत्पन्न करने के लिए काबिल हो जाए। ये भी हमारा एक मुख्य उद्देश्य रहता है। फिर नेक्स्ट होता है हमारा पशुओं से बीमारी, पशुओं में बीमारियों से लड़ने की क्षमता पैदा करनी है हमें। जैसे जैसे कोई विदेशी नस्ल को यहाँ पर देश में या देसी नस्ल यहाँ हमारे क्षेत्र में लाया जाए तो उसका वातावरण अलग हो जाएगा। वातावरण अलग होने के कारण क्या होगा, उसमें विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ उत्पन्न हो जाएगी। उसका जो विदेश में रहती है या बाहरी प्रजाति है उसका वातावरण वहाँ पर अलग है। जैसे मान लो कहीं ठंड प्रदेश से किसी भी पशु को अगर गर्म प्रदेश में लाया जाए तो उसका वहाँ पे जीवन यापन करना कठिन होगा। तो इसका एक माध्यम है कि हम यहीं की कुछ देसी नस्ल में उस नस्ल के साथ प्रजनन करवाया जाए, जिससे जो संतति उत्पन्न संतति उत्पन्न होगी वो क्या होगी, वो इतनी ताकतवर होगी कोई यहाँ के वातावरण को भी सहन कर सके और यहाँ के वातावरण के अनुसार जो भी बीमारियाँ हो उनसे लड़ने की क्षमता भी उत्पन्न हो जाए। नेक्स्ट एक मैंने हाईलाइट किया यहाँ पे नीचे, प्रजनन विधि पशु पालकों के लिए विशेष उपकरण है। जो ये प्रजनन विधि है जो पशुपालकों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण उपकरण है, महत्वपूर्ण साधन है, क्योंकि हम कोई नया जीन उत्पन्न नहीं कर सकते। जैसा कि हमने पहले पिछले पिछले चैप्टर्स में पढ़ा था कि जीन क्या है, जीन के बारे में सब कुछ आपको पढ़ाया हुआ है फर्स्ट सेमेस्टर का में। तो ये जो हम हमको पता है, हम टेक्निकल स्टूडेंट्स हैं तो हमें सब चीज़ें पता है कि जीन क्या है, हमें जीन की उत्पत्ति कैसे होती है, तो हमको पता है कि भाई हम जीन उत्पन्न नहीं कर सकते, लेकिन हम क्या करें, जीन को रिकॉम्बिनेशन यानी जीन को पुनर्संयोजन कर सकते हैं, उनको वापस पुनः एक साथ या जो अलग अलग प्रजातियों में जीन है उनको प्रजनन के माध्यम से एक ही नस्ल या एक ही नस्ल के पशु या जो हमें चाहिए मनवांछित नस्ल, उसमें उन गुणों को लेके आना, जिससे कि जो उच्च कोटि के लक्षण उत्पन्न हो सके। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। नेक्स्ट चलते हैं हमें सिस्टम ऑफ ब्रीडिंग, जो हम पढ़ेंगे आज प्रजनन की कौन कौन सी विद्या है।
एक बार मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, आज हम इसको विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे प्रजनन की क्या क्या विधियाँ है, सिस्टम ऑफ ब्रीडिंग। अंत्य प्रजनन मुख्यतः यहाँ पे देखो दो मुख्यतः जो प्रजनन सिस्टम है, ब्रीडिंग सिस्टम है, उसको दो भागों में बांटा गया है। एक तो है इन ब्रीडिंग, एक है आउट ब्रीडिंग, यानी अंत्य प्रजनन और बहिर्प्रजनन या बहिर्प्रजनन। जो हम अंत्य प्रजनन को वापस दो भागों में बांटते हैं, क्लोज ब्रीडिंग और लाइन ब्रीडिंग। फिर नेक्स्ट है आउट ब्रीडिंग या बहिर्प्रजनन को हम वापस चार भागों में बांटते हैं। हम इन सभी भागों को विस्तार से अध्ययन करेंगे आगे स्टेप बाय स्टेप। तो भिन्न संकरण प्रजनन पहला है, दूसरा है संकरण प्रजनन, यानी जो इसके इंग्लिश वाले वर्ड आप देखोगे हिंदी से थोड़े सरल है, आप इन पर फोकस करो ज़्यादा, इंग्लिश वाले वर्ड ज़्यादा यूज में लो। टेक्निकल यही आपके सब जगह पूछा जाता है और एग्जाम में भी ऐसे लिखे आते हैं इंग्लिश के वर्ड। संकरण प्रजनन यानी क्रॉस ब्रीडिंग, फिर है ग्रेडिंग अप क्रमोन्नति, फिर है हाइब्रिडिजेशन, हाइब्रिडाइजेशन यानी प्रसंकरण। नेक्स्ट है अंत्य प्रजनन। हम सबसे टॉपिक हमारा है कौन सा, इनब्रीडिंग। अंत्य प्रजनन के बारे में हम पढ़ते हैं। चार से छः पीढ़ी तक एक ही नस्ल से संबंधित नर व मादा के परस्पर संभोग को अंत्य प्रजनन कहते हैं। अंत्य प्रजनन का मतलब होता है नाम से ही अंत्य यानी पास का, चार से छः पीढ़ी के अंदर ही एक ही नस्ल के, ध्यान रखना यहाँ पे पीढ़ी भी चार से छः पीढ़ी के अंदर होने चाहिए और एक ही नस्ल के होने चाहिए और वो भी आपस में संबंधित होने चाहिए। इसमें कुछ जो हम पशु का चयन करें उनमें कुछ रिश्ता होना चाहिए, जैसे चचेरे भाई बहन हो सकते हैं, दादा पोती, पोता दादा दादी माँ बेटा, इस प्रकार के संबंध होने जरूरी है। तो इसका उद्देश्य क्या है, ये अंत्य प्रजनन क्यों करते हैं? अंत्य प्रजनन इसलिए करते हैं कि जो हमारे मनवांछित गुण हैं, हम जिन गुणों को चाहते हैं वो किसी अगर नस्ल में है तो अगर बार बार उसको इन ब्रीडिंग करवाई जाए तो वो लक्षण धीरे धीरे पीढ़ी दर पीढ़ी फिक्स होते जाएंगे, यानी स्थिर होते जाएंगे। हमें अगर मनवांछित गुणों की स्थिरता को बनाए रखना है तो क्या करना होगा, हमें इन ब्रीडिंग करवानी होगी। नेक्स्ट है, इस प्रकार के प्रजनन के कारण जो संतति में अप्रभावी जीन की समानता बढ़ती है, जो कि एक बिंदु पर खतरनाक साबित हो सकती है। ये कहना चाह रहा है कि अंतः प्रजनन एक तरफ से देखें तो जो है वो प्रभावी जो भी गुण है उनको स्थिर बनाए रखता है और साथ साथ में अप्रभावी गुणों को भी स्थिर बनाए रखता है। ध्यान रखना ये दोनों पॉइंट हैं, प्रभावी और अप्रभावी दोनों को भी स्थिर बनाए। जो अप्रभावी छुपे हुए रहते हैं, प्रकट नहीं हो पाते, लेकिन फिर भी वो इंटरनल रूप से प्रभाव अपना एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में अपना अप्रभावी होकर भी अपना प्रभाव उनके साथ दर्शाते हैं। तो जो एक बिंदु पे जाएँगे और कहीं ना कहीं जो अप्रभावी जीन है एक बार अचानक से प्रकट हो जाएँगे और वो प्रकट होने के बाद जो हमारी नस्ल में जो क्या है खतरनाक साबित हो सकते हैं। अंत प्रजनन को दो और विधियों में बांटा गया है, इन ब्रीडिंग को क्लोज ब्रीडिंग और लाइन ब्रीडिंग। तो चलिए समझते हैं क्लोज ब्रीडिंग क्या है और लाइन ब्रीडिंग क्या है, इनके क्या लाभ हैं और इनके क्या हानि है। सम प्रजनन, पहला है क्लोज ब्रीडिंग। सम यानी समान या जो हमारे निकट संबंधी है। तो जब बिल्कुल ही निकट संबंधी, बिल्कुल ही निकट संबंधी नर व मादा पशुओं का पारस्परिक सहवास करवाया जाए तो वो क्लोज ब्रीडिंग है। ध्यान रखना, जो बिल्कुल ही जो हमारे निकट के हैं उनके साथ अगर हम पारस्परिक सहवास कराते हैं तो वो क्या है, क्लोज ब्रीडिंग है। जैसे सगे भाई, जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया है सगे भाई और बहन के साथ, पिता पुत्री के साथ, पुत्र माँ के साथ, ये आपको समझ में आ गया होगा, ये सिंपल सी बात है। लाभ, अब क्लोज ब्रीडिंग के क्या लाभ है? लाभ क्या है? प्रभावी लक्षणों का पता लगाना और अवांछित गुणों को पशु समूह से अलग करना। इसमें क्या होगा, जो प्रभावी गुण होते हैं, मैंने बताया था इन ब्रीडिंग, तो इन ब्रीडिंग में क्या होता है, जो प्रभावी है वो स्तर बनते हैं। तो ये इन्हीं ब्रीडिंग के ही अलग जो दो भाग है, तो इनमें भी यही सेम होगा कि जो अपने अप्रभावी जीन है उनको स्तर बनाए रखेगा। दूसरा है जो क्लोज ब्रीडिंग में जो पशु उत्पन्न होंगे वो एक समान दिखाई देंगे। जैसे कि आप भी देखो, आपके परिवार के जो भी सदस्य हैं उनके जो शकल सूरत है थोड़ी थोड़ी आप से मिलती है, जैसे आपके भाई की, आपके बहन की, उनकी थोड़ी थोड़ी आपके शक्लें मिलती है। तो वही है इसमें क्या, इस प्रजनन के द्वारा पशुओं में समानता ज़्यादा दिखाई देती है। जो इसका फिनोटाइप है वो ज़्यादा सेम, जिसका फिनोटाइप थोड़ा सेम रहता है। हानि, हानि क्या इसके कारण क्या होती है, मृत्यु दर बढ़ जाती है, प्रजनन रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी हो जाती है, अवांछित गुणों का विकास हो जाता है और प्रजनन क्षमता में कमी हो जाती है। नेक्स्ट है, हम पढ़ेंगे लाइन ब्रीडिंग, अंतर्वंश प्रजनन। लाइन ब्रीडिंग में क्या होता है, इसमें नर व मादा बिल्कुल निकट संबंधी नहीं होते, बल्कि चार पांच पीढ़ी का अंतर होता है। जैसे इसमें क्या है, ऐसे नहीं कि निकट संबंधी में तो वो आ गया क्लोज ब्रीडिंग, अब लाइन ब्रीडिंग है तो लाइन ब्रीडिंग में क्या होता है, चार व पाँच पीढ़ी का अंतर होता है। जैसे एग्जाम्पल मैंने दिया एक बहुत ही अच्छा, चचेरे भाई बहन का, दादा पोती का और पोता पोती का। इसमें क्या निकट संबंधी नहीं, इसमें एक या दो पीढ़ी का गैप है बीच में, तो जो दो पीढ़ी से ज़्यादा गैप होना चाहिए, दो पीढ़ी से छः पीढ़ी तक का गैप होना चाहिए।
फिर नेक्स्ट है लाभ। इसके क्या लाभ है? इसमें पशुओं में समानता आती है, लेकिन जो समानता किधर होती है वो प्रजनन जो हम क्लोज ब्रीडिंग पर इसका दूसरा भाग है उससे कम होती है। ये सेम ही है, क्लोज ब्रीडिंग की तरह ही है, बल्कि इसमें थोड़ा सा अंतर है। जो क्लोज ब्रीडिंग के गुण हैं वो इसमें थोड़े टाइम बाद प्रकट होते हैं, थोड़े लेट, जो चार पांच पीढ़ी बाद प्रकट होते हैं, जब तक हमारा जो नस्ल होती है वो अच्छी प्रकार से विकसित कर लेते हैं, जिससे हमें थोड़ा नुकसान कम होता है। बाकी ये इसके गुण लाभ और हानि सेम है, लेकिन जो भी हैं वो थोड़े लेट उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट क्या है इसमें प्रजनन, इस विधि में संप्रजनन से होने वाले नुकसान से बचा जा सकता है। नेक्स्ट, इसमें ज़्यादा जनक में ज़्यादा है प्रभावी लक्षण तो इस विधि को अपनाना चाहिए। अगर जो हमारा जनक है, जनक हम चूज कर रहे हैं, वर्ण सिलेक्शन किया है उनका, अगर उसमें प्रभावी गुण ज़्यादा है तो हमें इस विधि का चयन करना चाहिए। हानि क्या है, जो इसकी हानियाँ हैं, थोड़ा मिस टाइपिंग हो गया, इसमें हानियाँ जो संप्रजनन की तरह ही होती है या क्लोज ब्रीडिंग की तरह ही होती हैं, परंतु इस विधि को अपनाने में ये जो हानियाँ जो हमने पीछे पड़ी थी क्लोज ब्रीडिंग की, जो मृत्यु दर कम, मृत्यु दर का बढ़ना, प्रजनन क्षमता में कमी, रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी, ये चीज़ें थोड़ी कम होने लग जाती। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे बहिः प्रजनन। अब पहला टॉपिक था, पहला इसका एक डिवाइडेशन भाग था इन ब्रीडिंग, और दूसरा हो गया आउट ब्रीडिंग, बहिः प्रजनन। देखिए इसमें क्या होता है, छह पीढ़ी को छोड़कर जो आपस में असंबंधित हो, ऐसे नर व मादा में पारस्परिक सहवास को आउट ब्रीडिंग कहते हैं। इसमें क्या होता है, छः से सात पीढ़ी छूट जाएगी तो अपने आप इनके बीच में कोई रिश्ता संबंध बनेगा नहीं। तो इसका मतलब कहने का ये है कि हमें जो भी पशु का चयन करना है वो आपस में असंबंधित होने चाहिए, इनका दूर दूर तक किसी प्रकार का कोई रिश्ता कोई संबंध नहीं होना चाहिए बीच में। जो छः से सात पीढ़ियों के बाद वैसे भी कोई भी रिश्ता नहीं रहता। तो कहने का मतलब है छः पीढ़ी को छोड़ देंगे आप तो जो उनके मध्य संबंध है रिश्ते बनने वाले वो अपने आप ही खत्म हो जाएंगे। तो इस ब्रीडिंग को हम क्या कहेंगे, आउट ब्रीडिंग कहेंगे। इस प्रकार के प्रजनन से नवीन गुणों तथा नई नस्ल के पशु तैयार किए जाते हैं। देखना ध्यान रखना दो पॉइंट, इसमें क्या होता है, नए गुण विकसित होते हैं। जो दो पीढ़ियां हैं, दो जनक हैं, दोनों के मिक्स, या हम मान सकते हैं दो नस्लें हैं, उन दोनों के गुण एक तीसरी नस्ल के रूप में प्रकट होंगे, जो कि उन दोनों नस्लों से थोड़े अलग हो गए। और कई बार जैसे हम किसी भी नस्ल का करा रहे हैं या अगर हम किसी जाति को करवा रहे हैं, दो अलग अलग जातियों के मध्य करवाएंगे, जो आगे हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट इसके प्रकार में पढ़ेंगे, इसके टाइप में क्या है वो जो भी पढ़ेंगे। जो ये जातियां हैं, ये इनके अगर दो जातियों में करवाए जाएं तो भी एक तीसरी जाति उत्पन्न हो जाएगी। चलो नेक्स्ट है, इसके क्या प्रकार हैं, इसको चार प्रकार में बांटा गया है। एक है आउट क्रॉसिंग, एक है क्रॉस ब्रीडिंग, एक है ग्रेडिंग अप और एक है हाइब्रिडाइजेशन।
नेक्स्ट, आउट क्रॉसिंग। सबसे पहला इसका पार्ट टॉपिक है आउट क्रॉसिंग। आउट क्रॉसिंग क्या है? इस प्रकार के संकरण में एक ही शुद्ध नस्ल के असंबंधित पशुओं के नर में मादाओं में पारस्परिक सहवास क्या सहवास होता है। कहने का मतलब है नस्ल, इसमें नस्ल एक ही होती है लेकिन आपस में संबंध नहीं होता है। नस्ल तो एक ही होती है दोनों जनकों की, बल्कि इनमें क्या होता है, ये आपस में किसी प्रकार का इनमें नस्ल में नस, आपस में संबंध नहीं होता है। अब ये क्यों करवाते हैं कि ये विधि इसलिए उपयोग में लेते हैं ताकि गिरी हुई नस्ल है, इनकी जो क्षमता में गिरावट है, गिरी हुई का मतलब कि उनके दूध उत्पादन कम है, उनके जो भी शारीरिक लक्षण हैं, गुण हैं वो कम है, तो उनको सुधारने के लिए सर्वोत्तम विधि है। इसके क्या लाभ है? संकरण किसी विशेष जीन को नियंत्रित करता है और उसे प्रभावी बनाता है। ये क्या करता है, किसी एक विशेष जीन पर काम करता है। जैसे हमें किसी का मिल्क प्रोडक्शन बढ़ाना है तो ये बहुत ही अच्छी विधि है। यह हमें कोई एक लक्षण पर फोकस करके उसमें हमें उसके जीन को नियंत्रित करना है। नेक्स्ट है पशुपालकों को अपने पशुओं को शीघ्र सुधार लाना। अगर हमें थोड़ा रिजल्ट जल्दी चाहिए तो ये विधि अपनानी चाहिए। नेक्स्ट, क्रॉस ब्रीडिंग। जब क्या करते हैं हम क्रॉस अलग अलग नस्ल, जो आउट ब्रीडिंग थी उसमें तो क्या था, जो ये पिछला पीछे वाला मेथड क्या था, एक ही नस्ल थी, इसमें क्या अलग अलग नस्ल के शुद्ध नर व मादा पशु में पारस्परिक सहवास को संकरण कहते हैं। जो अलग एक ही नस्ल होती है तो वो पीछे वाला जो हमने पढ़ा था टॉपिक उसमें एक ही नस्ल थी, इसमें क्या अलग अलग नस्ल है, तो अलग अलग नस्ल के जो असंबंधित शुद्ध नर व मादा पशु में पारस्परिक सहवास। जैसे एग्जाम्पल दे, शुद्ध गिर गाय व शुद्ध साहिवाल सांड, इनके मध्य संकरण कराएँगे तो हमें इन दोनों के गुण थोड़े थोड़े मिलेंगे और जो गुण है तो नए गुणों का विकास होगा अगली पीढ़ी में। देखो इस विधि द्वारा नई नस्ल पैदा की जा सकती है। इस विधि द्वारा क्या की जा सकती है, एक नई प्रकार की नस्ल पैदा की जा सकती है। नेक्स्ट है लाभ क्या है, इसका लाभ है इस, इस संगठन द्वारा नई किस्म में मनवांछित गुण उत्पन्न कर सकते हैं। हमें कोई मनवांछित गुण उत्पन्न करने हैं, नई किस्म पैदा करनी है, नई नस्ल पैदा करनी है तो ये उपयोगी है। इस विधि द्वारा उत्पन्न संतति बहुत तेज होती है क्योंकि इनमें दोनों नस्लों के गुण आ जाते हैं, फुर्तीली और अधिक उत्पादन देने वाली होती है। नेक्स्ट है, कभी-कभी इन प्रजनन के फलस्वरूप अनैच्छिक पशु पैदा हो जाते हैं। कई बार क्या होता है, क्या होता है, इन दोनों में अगर करवाई जाए, दो नस्लों में मध्य करवाई जाए, दोनों के गुण जो अप्रभावी अप्रभावी अपना प्रभाव दर्शा देते हैं, जिनके कारण क्या है, जो हमें अनैच्छिक पशु पैदा हो जाते हैं, जो हम कोई लाभ नहीं पैदा करते हैं, जब इनको मार्केट में बेचते हैं, उनकी मार्केटिंग करते हैं, तो उनके हमें अच्छा मूल्य प्राप्त नहीं हो सकता। तो ऐसे पशु को हमें अपने हर्ड से बाहर कर देना चाहिए, अपने समूह से बाहर कर देना चाहिए। इस विधि को अपनाने से विदेश में कई प्रजनन संबंधी बीमारियाँ भी आ जाती हैं। जैसे हम कोई एग्जोटिक ब्रीड का इंडो इंडिजिनस इंडिजिनस ब्रीड के साथ संकरण करवाते हैं, तो जिसके कारण क्या होगा, अगर कहीं विदेश में किसी वो संक्रमित पशु है, उसमें विदेशी बीमारियाँ हैं, वो क्या होगी, हमारे देसी नस्ल में भी उत्पन्न होनी शुरू हो जाएगी। और ये एक महँगी प्रक्रिया है, ये एक महँगा प्रोसेस है। नेक्स्ट है ग्रेडिंग अप। ग्रेडिंग अप में क्या होता है, हमें नस्ल को सुधार करना है तो थोड़ा प्रोसेस टाइम लेता है, छः से सात पीढ़ी का टाइम लेता है। जैसे प्रजनन की इस विधि में कुछ शुद्ध चुने हुए सांडों को देसी व शुद्ध किस्म की मादाओं में मिलाया जाता है। उससे क्या उत्पन्न संतति को पुनः पीढ़ी दर पीढ़ी इन्हीं नस्ल के सांड से संपर्क प्रजनन करवाया जाता है, जिससे कि छः सात पीढ़ियों में तक शुद्ध नस्ल संतति प्राप्त की जा सकती है। कहने का मतलब है, इसमें हम किसी सांड का चयन कर लेते हैं, फिर उनसे जो संतति प्राप्त होती है उनको वापस उन्हीं सांड से और संतति प्राप्त होती है, उनको वापस उन्हीं सांड से, ऐसा छः से सात पीढ़ी तक करते हैं तो जो हमें अंत में नस्ल प्राप्त होगी वो कैसी होगी, शुद्ध नस्ल वाली होगी। इसमें क्या करते हैं, हर बार बैक क्रॉस करवाते हैं, जिसके जो आप बैक क्रॉस आप जानते होंगे, बैक क्रॉस क्या होता है, जो कि संतति का जनकों के साथ क्रॉस करवाया जाता है। नेक्स्ट है हाइब्रिडाइजेशन यानी प्रसंकरण। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, प्रजनन की इस विधि में थोड़ा हो गया यहाँ पे मिस टाइपिंग, कोई बात नहीं। प्रजनन की इस विधि में क्या करते हैं, अलग अलग जातियों के अलग अलग स्पीसीज का चयन करते हैं, नर व मादाओं, अलग अलग स्पीसीज के नर व मादाओं का चयन करते हैं और उनके मध्य पर सहवास करवाया जाता है। तो क्या होगा, एक नई संतति उत्पन्न हो जाएगी और वो क्या एक नई जाति उत्पन्न कर देंगे। पिछले जो हमने पढ़ा था उसमें तो हमने पढ़ा था नई नस्ल पैदा की, और इसमें क्या होता है, एक नई जाति उत्पन्न हो जाती है, एक स्पीसीज, पूरी एक स्पीसीज उत्पन्न हो जाती है। जैसे घोड़े और गधे का संकरण करवाया जाए तो एक तीसरी जाति, घोड़ा अलग जाति का समूह है, अलग जाति का पशु है और गधा भी अलग जाति का पशु है।
तो इन दोनों के मध्य करवाया तो एक तीसरी जाति कौन सी, खच्चर पैदा हो गई। तो इम्पोर्टेंट ये हाइब्रिड, जो इसका जो ये हाइब्रिडाइजेशन है प्रसंकरण, इसमें यही ध्यान रखना है। हमें क्या करता है, हम क्या करते हैं, इसमें दो अलग अलग जातियों के मध्य हम क्रॉस करवाते हैं। तो नेक्स्ट है, इस विधि से जो प्रसंकरण की विधि से जो संतति जो अपने माता पिता दोनों से बिल्कुल अलग होती है, इसलिए इस संतान को प्रसंकरण कहते हैं। तो चलिए, ये मैं आशा करता हूँ आप सभी को जो अभी तक मैंने बताया है, जो हमारा ये वीडियो था प्रजनन के बारे में, संकरण के बारे में, तो आपको भली भांति समझ में अच्छी प्रकार से आ गया होगा। अगर आपको इस वीडियो से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या है, कोई भी कन्फ्यूजन है, तो आप कमेंट करो, आप पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हो, जो आपको अच्छा लगे वो कर सकते हो। तो आज मैं फिर आपको वही चीज़ आपको बता रहा हूँ कि कोरोना वायरस से बचना है, और इसी कोरोना वायरस के कारण हम घर पे बैठे हैं, अभी ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, वरना हम साथ में होते और वहाँ पे हम अच्छे प्रकार से पढ़ाई कर पाते। तो इससे जल्द से जल्द बचना है और जल्द से जल्द हमारे कॉलेज को शुरू करना है, तो हमें घर पे रहना होगा, लॉकडाउन का पालन करना होगा। तो हमें इन पांच चीज़ों का तो विशेष तौर से ध्यान में रखना होगा। घर में है, लॉकडाउन में है, तो भी इन पांच चीज़ों का ध्यान रखना रखना होगा। कौन कौन से हैं? हैंड वॉश, हमें हाथों को बार बार धोना चाहिए। एल्बो कप, हमें कोहनी से, कोहनी के द्वारा हमें क्या छींकना, को छींकते समय अपने पहले हम हाथों का यूज करते थे, अब हमें कोहनी को यूज करना है। हमें अपने हाथों को बार बार फेस के टच नहीं करना है, बार बार चेहरे पे नहीं लगाना। ये जो हमारी आदत है उनको बदलना होगा। हमें क्या करना है, हमें एक निश्चित जगह में रहना है, घर में ही रहना है कहने का मतलब, और एक निश्चित दूरी बनाए रखनी है, छः फीट की दूरी होनी चाहिए कम से कम एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के मध्य। और अपने आप को बिंदास महसूस करो और घर पे रहो। जल्दी हम कॉलेज में मिलते हैं। Thanks for watching.